हम पढ़ने जा रहे हैं आज फाइलम तीनो फोरा यह जो फाइलम तीनो फोरा है इसको जन्तु जगत का सबसे छोठा फाइलम मानते हैं यह जीव जो होते हैं वो मानसाहरी होता है काईनीवोरस होते हैं ओके और ये मॉलस्का के और क्रश्टीशन नडे और लार्व का किया करते है सेवन करते हैं इनकी मोड़ी अखिंडत होती है unsegmentate होती हैं और ये जो फाइलम है देखिए इसको हम ś Wineंट्रेटा फाइलम के बाद में पड़ते हैं क्लासिफिकेशन की देस्टी से, तो सिलेंट्रेटा में आप क्या देखते हैं कि उसके अंदर बहु रूपता पाई जाती है, पॉलिमॉर्फिज्म पाई जाती है, लेकिन यहां पर पॉलिमॉर्फिज्म और यहां हम कह सकते हैं बहु रूपता नहीं पाई जाती है, मतलब व होता है कि एक सिरे के उपपर केवल क्या है माउथ प्रेजेंट है और दूसरे जिरे के उपपर जो एनस होती है गुदाज होती है वो अपसिंट होती है ऐसे body plan को हम क्या कहते है blind sec body plan कहते है योदि हम इनके आवासों की बात करें, habitat की बात करें तो ये मेराईन होते है मुक्त रूप से तैने वाले जीवों को हम क्या कहते हैं पैलेजिक कहते हैं और ये कैसे होते हैं स्वतल्त रू होते हैं एकल एवम कैसे होते हैं स्वतल्त जीवी होते हैं इनके शरीर संगठन की बात करें तो शरीर संगठन कैसा है बौडी और्गनेजेशन कैसा है तो इनके तिशु ड्र टाइप ऑफ बॉड कैविटी की बात करते हैं शरीर具 रख ना कित लुड नहीं पाई जाती है यह यह सिलोमेत ओर इनPlus होते है अग भुई होते हैं कि येтом को कि इस इडिपने के लिखा वह प्रे को है कि यहां पर चुछ मेंगों को बहुत ज्यादा कंफ्यूशन हैं की यह डिप्लो ब्लास्टिक ह कुथ हैं या कहने सारी किताबों के अंदर यह सारी किताब कुछ में द्ansen कर भी स्षार है inclination अप्रश्ण उठता है कि यह कैसे हैं, तो वैसे तो इनको हम क्या कहते हैं, डिपलो ब्लास्टिक कहते हैं, वैसे तो इनको क्या कहते हैं, डिपलो ब्लास्टिक कहते हैं, क्यूंकि इनके अंदर एक्टोडर्म और एंडोडर्म पाई जाती है, लेकिन एक्टोडर्म और एंड यहां पर क्या पाई जा रही यहां पर किया अंदर द्धञ को रिख pretended जोंकि मंज के मद्य में और ये आ हों यह डिनुम पर facts के वर ना के अंदर क्या चीज पाई जाती है अमीबो साइट सेल्स पाई जाती है इसलिए इसको हम ट्रिप्लोग्लास्टिक भी मान सकते हैं ये जन्तु जगत के सबसे खूबसूरत जीवे ये डैली केसी के लिए कॉमलता के लिए और ब्यूटिफिल लेस के लिए सुन्दरता के लिए जाने जाते हैं ये रंगीन होते हैं कलर्फुल होते हैं और इनकी बॉडी जो होती है वो कैसी होती है पारदशी होती है इनकी इन्हें हम क्या कहते हैं इनका कॉमन नाम है टीनो फूराज जो फाईलम के मेंबर्स हैं उनको हम कॉमनली कॉम्ब जेलीज कहते हैं कंगक जैलिय और सूरी के प्रकाश में ये जो कंगत पटियां है, कॉम प्लेट से इंद्र धनुशी प्रभाव भी क्या करती है, उत्पन करती है, रेंबो इफेक्ट उत्पन करती है, इसलिए इनको जन्तु जगत के सबसे खुबसुरत जीव माना जाता है इन्हें नाकेवल कोंग जैली कहते हैं, इन्हें गूजबैरीज भी कहते हैं, इन्हें सी गूजबैरीज भी कहते हैं, या इन्हें सी वॉलनेट्स भी कहते हैं अप्रश उठता है कि इनको gooseberries या walnuts, sea walnuts क्यों कहते हैं, क्योंकि इनके shape के भीहाब के उपर, आकरती के भीहाब के उपर ये नाम दिया गया है, अब आजाते हैं symmetry, right, symmetry कौन सी होती है, इनके अंदर समम्मिती कौन सी होती है, तो three area समम्मिती पाई जाती है, तीनों force की विशेश्टा होती है, ये three area समम्मिती पाई जाती है, by radial symmetry पाई जाती है, अब ये by radial symmetry होती क्या है, तो radial plus bilateral symmetry, radial and bilateral symmetry, radial and by radial, bilateral area, वो three partial सम्मिती को, एकटा हम क्या कहते हैं, three area सम्मिती कहते हैं, जो कि इनके विशेश्टा है, by radial symmetry है, याद रखना, इनके अंदर नीड प्रेटा संग की विशेशता थी वैसी नीडो ब्लास्ट कोशिकाएं तो नहीं पाई जाती है लेकिन इनकी बॉडी के अंदर जो इस पाशक होते हैं टेंटेकल्स होते हैं जिनका नंबर वन पेर होता है उन टेंटेकल्स के उपर इस्पेशल सेल्स होती है जो की एडेसिव सेल्स है आसंचक कोशिकाएं हैं जिनको की हम कोलो ब्लास्ट कोशिकाएं कहते हैं या लासो सेल्स जो होती है वो पाई जाती है और ये जो कोलो ब्लास्ट लासो सेल्स है ये शिकार को पकड़ने में मदद करती है यदि डाइजेशन की देखें कि Phylum Tenofora के इंदर Digestion का प्रकार के ऐसा है तो ये Intracellular और Extracellular दोनों प्रकार का है ठीक सिलेंटरेता संग की तरह है ये कैसे होते हैं Intracellular और Extracellular दोनों प्रकार का Digestion इसके अंदर पाए जाता है यदि हम इनके अंदर अंकाल तंतर देखें परिसंचन तंतर देखें शषण तंतर देखें और उत्सरचन तंतर देखें तो ये पूरी तरीके से अनुपसित होता है और विशेश थोर से स्वश्चन और उत्सरचन की जो प्रक्रियाएं होती है वो शरीर की सामने सता से होती है इनके अंदर तंत्री का तंत्र जो होता है वो विक्सित नहीं होता है इनके अंदर तंत्री का तंत्र डिफ्यूज टाइप का होता है विस्वित प्रकार का होता है अर्थार्थ इनके अंदर मस्तिश्क तो क्या होता है absent होता है, लेकिन मस्टष्क के इस्तान पर neurons तो होते हैं, इनमें neurons तो है, network like nerve cells तो पाई जाती है, लेकिन यहां पर मस्टष्क नहीं होता है, इसलिए हम कहते हैं कि तंसीकात अंत्र विश्च प्रकार का है, इनके अंदर विशेश प्रकार का एक balancing organ होता है और उस balancing organ को हम समवेधी अंग जो है वो समवेधी अंग या इसको हम क्या कहते हैं स्टेटोसिस्ट कहते हैं आप ये भी कह सकते हो कि इन प्राणियों के अंदर जो balancing organ है उसका नाम क्या इस्टेटोसिस्ट है ये जो जीव होते हैं टीनोफोर्स ये सबी हागने फ्रोडाइट होते हैं द्वीलिंगी होते हैं और इनके अंदर जनद जो होते हैं गुनैट्स जो होते हैं उनकी जो उत्पत्ती है वो कैसी होती है एंडोडर्मल होती है इनके अंदर वैसे तो निशेचन जो है वो बाहे कोशकी होता है लेकिन कुछ सदेश्यों के अंदर आंत्रिक निशेचन भी पाय जाता है फिर से बता दो निशेचन जो होता है वैसे तो बाहे कोश बाहे निशेचन पाय जाता है लेकिन हो सकता है कि इनके अंदर कुछ सदेश्यों के अंदर जो है वो कैसा निशेचन पाए जाता है तो अंत्रिक निशेचन भी पाए जासता है इनके अंदर परीवर्दन अप्रक्टेक्ष होता है इन डायरेक्ट डवलप्मेंट होता है indirect development या protection परिवर्दन का मतलब है यह larva वस्ता उपस्त होती है आप प्रश्ण होता है कि यह दी larva होता है तो कौन सा larva है तो the point to be noted here is that इनके अंदर सिद्धी-pid larva होता है इनके अंदर PDA content absent होता है देखिए इससे पहले जो classification के according हम इससे पहले कौन सा phylum पढ़ते है silent data phylum पढ़ते है silent data phylum के अंदर PDA content या जो metagenesis वगएरा जो है PDA content वो देखा जाता है लेकिन यहाँ पर किसी भी प्रकार का PDA content देखने को नहीं मिलता है तो यह तो थे सारे के सारे टीनो फोर्स के general characters लेकिन last में आते है कि इसका classification कैसा है तो यह जो phylum टीनो फोरा है यह क्योंकि एक छोटा सा phylum है तो इसकी केवल दो ही classes है इसको दो वर्गों में विवग्त किया गया है और दोनों वर्गों के characters बहुत बहुत सिर्मित है देखिए जैसे के नाम शो कर रहा है तीनो फोरा को दो classes में बत किया गया है Tentaculata और Nuda Tentaculata के विशेष्टा है कि इनके अंदर दो लंबे स्पशक पाए जाते है Tentaculata वर्ड कहा से है Tentacles आए तो इनके अंदर दो लंबे स्पशक पाए जाते है यानि कि two long tentacles क्या होते हैं प्रेजिंट होते है इसके जो उधारन है वो कौन कौन से है सेस्टम सबसे important उधारन तो है सेस्टम जिसको हम venus garden भी कहते हैं एक example है प्लूरो ग्रेकिया और तीसा जो एकजामपल है वो कौन से है तीनो प्लाना सिमित सदेश्य होते हैं ज्यादा members नहीं है इस फाइलम के अंदर तो tentaculata के ये सदेश्य है और एक और class है जिसका की नाम है nuda tentaculata और nuda के अंदर एक बड़ा difference है कि इसमें दो सपरशक उपसित होते हैं और यहाँ पर इसपरशक होते ही नहीं है tentacles are fully absent nuda को हम क्या कहते है biroy कहते है इसको common language के अंदर billy की टेरती आखें के नाम से भी जाना जाता है तो dear student ये जो था वो फाइलम टीनो फोरा का classification था मेरे वीडियो उसको देखते रहे है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए thanks a lot मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए